शाना अंकल जल्दे चलो ना, कहीं अवार्ड सरे मने के लिए देर ना हो जाए हाँ, पहली बार दो तारा को कोई अवार्ड मिल रहा है तुमें तो वो भी नहीं मिला अपुन शाम नारंगी, बोले तो शाना, अभी देखो अपुन का कमाल ही ही, दो मिनिट में पहुंचाता हूँ मैं तुम को शाना, तुम धीरे ही चलाओ, तारा बेटे, चिन्ता मत करो, हम पहुच जाएंगे. जैसा आप बुलो, बापु. बापु, हम पाँच गए. और अब अवार्ड देने के लिए, मैं बुलाना चाहूंगा, स्टेज पे जाने माने टीचर, डिसकाउंट डिसुजा को. मेरा नाम है डिसकाउंट, बिना देखे ही करता हूं पैसे काउंट. क्वेज कॉंपेडिशन के विनर का नाम है, जी हाँ, डिसकाउंट डिसुजा का सबसे होनहार स्टूडट, अनमौल. वाश, इसमें दो. अनमौल, जल्दी से स्टेज पर आजो. रो मत्तारा, इस बार नहीं, तो अगली बार जरूर जीतोगी. लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है, बापू? विनर तो मैं ही हूँ. हाँ, बापू, मैंने भी देखा था, तारा के पॉइंट सनमौल से ज्यादा थे. बापू, आप बोले तो अब भी क्या अब भी इस डिसकाउंट डिसुजा को मैं सही करता हूँ, कोपिश चाना स्टाइल में. शाना, हर बार तुम्हें हिंसा क्यों सूजती है? तुम रुको, मैं बात करता हूँ डिसकाउंट डिसुजा से. अरे बापू, आप कैसे है? डिसकाउंट, तुम ये टीचर कब से बन गए भाई? अभी पीछले अब तो ही बापू. वो क्या है कि टीचर से अच्छा और कोई काम समझ में ही नहीं आया मुझे. टीचर मतलब गुरूर दे वो भाव. वो तो ठीक है डिसकाउंट, पर तुमने अवार्ड गलत बच्चे को दे दिया है. क्विज कॉम्पिटीशन तो तारा नहीं जीता था. ऐसा हो ही नहीं सकता बापू. मैंने खुद उस चिट में विनर का नाम देखा था. चोकी अनमौल है. पर ऐसा कैसे हो सकता है डिसकाउ क्योंकि सबने देखा था कि तारा के पॉइंट्स सबसे ज्यादा थे. पर मैंने तो नहीं देखा ना बापू. तो मैं कैसे मान लूँ? मैं तो वही मानता हूँ जो मैं अपनी आखों से देखता हूँ या अपने कानों से सुनता हूँ. अच्छा. तो अभी की अभी एक और क्विज करा लो तारा और अनमोल के बीच देखते हैं कौन जीता है? क्विज तो हो चुका है ना बापू? और विनर भी चुना जा चुका है. अभी मैं क्या कर सकता हूँ इसमें? अभी अगर मैंने एक और क्विज किया तो दो बाते हो जाएंगी. या तो तारा जीतेगी तारा जीतेगी तो ठीक है. लेकिन अनमोल जीता तो दो बाते हो जाएंगी. या तो फिर ऐण अवार्ड आनमोल को देगा या फिर तारा को. तारा को देने का कोई सवाल नही उठते और अनमोल को दिया तो. अब बापू, इतना टाइम तो है नहीं मेरे पास कि बार बार ए मेरा अवॉर्ड? अवॉर्ड तो तुम्हें ही मिलेगा तारा, बस इसके लिए डिसकाउंट की सोच में थोड़ी गुदगुदी करनी पड़ेगी अरे, टोला गोला भोला, जाओ, जरा जाके पता तो करो कि डिसकाउंट डिसुजा तारा के ओर्डर के साथ कर क्या रहा है डोंट वरे बापू, हम अभी जाते हैं और सब कुछ पता करके आते हैं थैंक्यू सर, आज आपने मुझे विनर जो बना दिया फीज लाए हो की नहीं? जी सर, जैसा आपने कहा था, डबल फीज दे दी है मैंने मसकामार जी को फिर ठीक है, ऐसे ही मेरी बात मानते जाओगे, तो सारे अवार्ड्स तुम ही को मिलेंगे अपनो अर वस, आपने थो सारे अवार्ड देने की बात कर दी हाँ मसकामार, मैं इस बच्चे को सारे अवार्ड्स दिला के माला माल तो हो सकता हूँ पर ये दुख हमेशा रहेगा कि मुझे बच्पन से आज तक कोई अवार्ड नहीं मिला। कोई बात नहीं बॉस, मुझे भी नहीं मिला। अरे, मेरी बात और है। अच्छा, तो ये बात है। लगता है इसको सबक सिखाना ही पड़ेगा। तो समझ गये न कालाकार, क्या करना है? बापू, आप बिलकुल टेंशन मतलो हां, सब कुछ बिलकुल परफेक्ट होगा, हां, परफेक्ट अलो, नमस्कार, क्या आप डिसकाउंट डिजूजा बोल रहे हैं? मेरा नाम है डिसकाउंट? हूँ मैं समझ गया, आप काउंट बात में गीजिए, पहले मेरी बात सुनिए, मेरा नाम है सब की जान, देता हूँ मैं प्राइस महान, ओ सर आप, मैं तो आपका बहुत बड़ा फैन हूँ सर, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपको चुना गया है हमारे क्विज के लिए, अगर क्विज में आके आपने सही जवाब दिये, तो आप जीच सकते हैं 10 करोड रुपए, तस करोड रुपए, तस करोड? अगर आप रेड़ी हैं, तो अभी आजाएए हमारे स्टूडियो में, जी जी, मैं अभी आया, नमस्कार डिसकाउंट डिसुजा जी, आपका इस खेल में स्वागत है, वेलकम, बर आज सवाल मैं नहीं, मेरे प्रियम मित्र बापु करेंग, बापु, हरी वो तो मुझे नमस्ते डिसकाउंट डिसुजा, तो ये रहा तुम्हारा पहला सवाल, अगर एक ग्लास में आधा ग्लास करेले का जूस, दो चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, पांच चम्मच काली मिर्च, तीन चम्मच नीम का रस मिला के पिया जाए, तो उसका टेस्ट कैसा होगा इतना मुश्किल सवाल, ये तो मेरे को नहीं पता बापू, नहीं पता है, तो आप करके देख सकते हो ना, तुम तो सब कुछ खुद ही देख, सुन या टेस्ट करके एक्सपीरियंस करते हो ना, लेकिन जल्दी करो, जवाब तीस सेकंड में देना है अगर एक मोजा पहले कीचड में, फिर प्याज के रस में, फिर सड़े हुए जूते में, फिर खुडे के डेर में रखके सुना जाए तो उसकी महक कैसी होगी? मसका मार, दूर करो इसे, इससे तो बहुत गंदी बद्बू आ रहे हैं सही जवाब, गंदी बद्बू इतना ही बोलना था, तो मुझे ये सुंगाने की क्या जरूरत थी मसका मार? और आज की स्क्विज कॉम्पिटीशन के विनर हैं, कलाकार के ना अरे, ऐसा कैसे हो सकता है बापू? विनर तो मैं ही हो ना? पर मैं कैसे मान लूँ कि तुमने ये कॉम्पिटीशन जीता है बापू, ये तो चीटिंग है, मैंने क्या कुछ नहीं किया? सड़ा हुआ जूस पिया, गंदे मोजो को सुगा, क्या-क्या मैंने एक्सपेरियंस नहीं किया इस प्राइस के चक्कर में? अच्छा, तुम करो तो एक्सपेरियंस, दूसरे करें तो चीटिंग? मुझे माफ कर दो बापू, बापू, मेरी गलती मुझे समझ आई, मैं तारा के हग का क्विज कॉम्पिडिशन का अवार्ड उसे वापस करूँगा, मुझे माफ कर दो बापू तो समझे, छीनो मत किसी से उसकी मेहनत का फल, खेलो जो इमानदारी से, जीते वही हर पल साबू